Good afternoon students, welcome to Janwani classes. मैं अभिषेक भारद्वाज आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel पर, जहां पर आप मेरे साथ सेमेस्टर 5th की फिजिक्स पढ़ रहे थे और आपका यूनिट कौन सा चल रहा था? पार्ट ए की लास्ट यूनिट चल रही थी, यूनिट नंबर 4, जिसका नाम क्या है? मोशन अंडर सेंट्रल फोर्स। ठीक है, जिसका नाम क्या है? Motion under central force. Last lecture की अगर मैं बात करूं तो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको इंट्रोडक्शन करवाया था पूरा चैप्टर का। ठीक है, और इंट्रोडक्शन किस तरीके से करवाया था? मैंने आपको इंटरेक्शन के बेस पे टाइप्स ऑफ फोर्सेस बताई थी। कौन कौन सी फोर्सेस थी, रिवाइज याद करो। एक आपकी ग्रेविटेशनल फोर्स थी, है ना, और आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस थी, वीक फोर्सेस थी और स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन फोर्सेस थी। ठीक है, कल हमने क्या कवर किया था? कल हमने आपका सेंट्रल फोर्सेस को कवर किया था कि सेंट्रल फोर्सेस क्या होती हैं, उनकी टाइप्स, उनके कैरेक्टर क्या होते हैं, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या होती हैं, कि कैसे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि what is central force, ठीक है, और क्या उसके एग्जांपल्स क्या क्या होते हैं। आज हम बात करेंगे किसकी, दूसरे टाइप की फोर्स की, जिसका नाम क्या है? Non central force. क्या है? नॉन सेंट्रल फोर्स, वो फोर्स जो कि सेंट्रल फोर्स नहीं है। आज हम उस फोर्स के बारे में बात करेंगे। ठीक है, इसकी भी अपनी अलग अलग फैमिलीज होती हैं, जैसे आपका वीक इंटरेक्शन फोर्स है और आपका क्या, आपका स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन फोर्सेस हैं। ये भी एग्जांपल किसके हैं? ये भी आपके एग्जांपल हैं नॉन सेंट्रल फोर्सेस के। ठीक है, मैं क्यों कह पा रहा हूं? क्योंकि मुझे कैरेक्टरिस्टिक्स पता है। अब आपको बताता हूं मैं कैरेक्टरिस्टिक्स हमें कैसे पता लगता है। ठीक है, इजियर आपके लिए इजी कैसे हो जाएगा कि हम कैसे पता करें कि फोर्स जो है वो एक तरीके की सेंट्रल फोर्स है कि वो क्या है, नॉन सेंट्रल फोर्स है, ये हमें पता किस तरीके से लगेगा। तो देखो बच्चों, जैसे आपका सेंट्रल फोर्स क्या था, सेंट्रल फोर्स जो होता है वो बेसिकली आपका किस पे डिपेंड करता है? डिस्टेंस पे डिपेंड करता है। किसके बीच के डिस्टेंस पे? आपके सेंटर 1 और सेंटर 2, यानी जो दो बॉडीज के बीच में हम फोर्स निकाल रहे हैं, उन दो बॉडीज के बीच में, जिन दो बॉडीज के बीच में हम फोर्स निकाल रहे हैं, उन दोनों फोर्सेस के बीच के सेंटर के डिस्टेंस, इसकी डिस्टेंस, सेंटर के बीच की डिस्टेंस। अगर बॉडी बड़ी है तो उनके सेंटर ऑफ मास के बीच की डिस्टेंस, उस पर डिपेंड करता है आपका क्या, सेंट्रल फोर्स। तो आपका जो नॉन सेंट्रल फोर्स होगा, जो आपका नॉन सेंट्रल फोर्स होगा वो बच्चों डिस्टेंस ऑफ आपका सेंटर ऑफ मास के बीच की डिस्टेंस पे डिपेंड नहीं करेगा। ठीक है, वो आपके बीच के डिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करेगा। ठीक है, ठीक है, तो क्या आएगा पहला point? A non central force is that force for which does not does not simply, ठीक है, which does not simply depends upon the distance between the centers of the two interacting bodies, ठीक है, बॉडीज। क्या समझे कि आपकी नॉन सेंट्रल फोर्स वो फोर्स होगी जो नहीं डिपेंड कर रही होगी दोनों के सेंटर्स के बीच की डिस्टेंस पे। अगर डिपेंड कर रही है तो वो क्या हो जाएगी, कंजर्वेटिव आपकी सेंट्रल फोर्स, और नहीं कर रही है तो आपकी क्या होगी अब, नॉन सेंट्रल फोर्स। आपकी कैसी हो जाएगी, नॉन सेंट्रल फोर्स। अब कई बच्चे बोलेंगे सर इसके एग्जांपल भी मैं आपको बताऊंगा, पहले एक बार डेफिनेशन समझ लो। एग्जांपल के तौर पे चलो अगर आपको जानना ही है तो एग्जांपल के तौर पे आपका आ जाएगा फ्रिक्शन फोर्स। फ्रिक्शन जो फोर्स होती है वो आपकी दोनों ऑब्जेक्ट्स के बीच के सेंटर पे डिपेंड नहीं करती है, ठीक है, इसका एग्जांपल हो जाएगा। और ना ही and also on the other parameters, और जो बचे हुए पैरामीटर्स है उन पे भी डिपेंड नहीं करती है, जैसे स्पिन पे डिपेंड भी नहीं करेगी, रिलेटिव ओरिएंटेशन पे भी डिपेंड नहीं करेगी, तो बचे हुई चीजों पे भी डिपेंड नहीं करेगी आपकी, ठीक है। तो क्या समझे आप अब तक? अब तक आप ये समझे आपकी वो फोर्सेस जो कि डिपेंड ना करे distance between the centre of the interacting bodies, यानी जो कि दोनों जो जिन जिन बॉडीज के बीच में हम इंटरेक्शन फोर्स निकाल रहे हैं ना, कि उन दोनों के बीच में कितना फोर्स लग रहा है, उन दोनों बॉडीज के बीच की डिस्टेंस पर जब फोर्स आपका डिपेंड ही ना करे, ठीक है, यानी उन दोनों के बीच की डिस्टेंस पर आपका फोर्स डिपेंड ही ना करे। इसका मतलब क्या है, या तो फोर्स तभी पूरा लगेगा जब दोनों बॉडी आपस में कॉन्टेक्ट में आ जाएंगी, या फिर लगेगा ही नहीं। दो कंडीशन बनेगी। डिस्टेंस पे मैटर नहीं करने का कि इतनी दूर से अगर फोर्स लग रहा है, भाई एग्जांपल ले लो फ्रिक्शन फोर्स का, भाई इतनी दूर से कोई फोर्स थोड़ी लगेगा। फोर्स कब लगेगा, जब दोनों कॉन्टेक्ट में आ जाएंगी, जब दोनों कॉन्टेक्ट में आ जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर मेन जो डिपेंडेंसी हो रही है वो किसकी हो रही है, वो कॉन्टेक्ट की हो रही है, डिस्टेंस विस्टेंस से कोई मतलब नहीं है यहाँ पे, ठीक है। चलो तो डेफिनेशन I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब देखो कैरेक्टरिस्टिक्स पे चले जाओ, इस पे जाओ कैरेक्टरिस्टिक्स। तो कैरेक्टरिस्टिक्स में सबसे बड़ी चीज तो पहली तो यही है कि भाई डिस्टेंस पर डिपेंड करे सेंटर के बीच की, तो इसका तो पहले तो बड़ी इजी है, ठीक है, कि भाई क्या है कि non central forces does not necessarily act along the line joining the center of the two bodies। ये मैंने आपको बता दिया कि ये आपका नेसेसरीली नहीं है कि डिपेंड करे दोनों बॉडीज के सेंटर के बीच की डिस्टेंस पे, ठीक है। दूसरा आपको मैंने क्या बताया था, देखो जैसे आपका ग्रेविटेशनल फोर्स है वो किस टाइप का फोर्स मैंने आपको बताया था, आपका सेंट्रल फोर्स बताया था, ठीक है। उसमें मैंने आपको सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या बताया था, जो आपका ग्रेविटेशनल फोर्स है वो आपका कैसा है, वो आपका काफी दूर तक लग सकता है, यानी कैसा है वो आपका लॉन्ग रेंज फोर्स है। कैसा है, लॉन्ग रेंज फोर्स है। तो आपका जो नॉन सेंट्रल फोर्स हो जाएगा वो कैसा हो जाएगा, वो आपका शॉर्ट रेंज फोर्स हो जाएगा। जैसे वापिस से लो फ्रिक्शन फोर्स, तो देखो ये कितना शॉर्ट है, जब बॉडी कांटेक्ट में है सिर्फ तभी लग रहा है, जैसे ही उनके बीच में इतने भी डिस्टेंस आई तो फ्रिक्शन फोर्स खत्म, ठीक है, तो यहां पर मेनली आपका किस पे डिपेंड कर रहा है, सिर्फ कॉन्टेक्ट पे डिपेंड कर रहा है, दो बॉडीज के कॉन्टेक्ट पे डिपेंड कर रहे हैं चीजें, किस पे डिपेंड कर रही है, कॉन्टेक्ट पे डिपेंड कर रही है। ठीक है, चले बच्चों, ठीक है। अब देखो तीसरी चीज मैंने आपको इसमें क्या बताई थी, सेंटर फोर्स की, वो भी काफी इंपॉर्टेंट चीज थी, आगे डेरिवेशंस में उसका यूज भी होना है और मैं आपको प्रूव करके भी दिखाऊंगा। ठीक है, अगर आपको ऐसा कोई डाउट आ रहा है कि सर किस कैसे होगा, क्या किसकी बात कर रहा हूं मैं, कि जो आपका फोर्स होता है सेंट्रल फोर्स के अंदर जो फोर्स होता है वो माइनस का gradient of scalar potential V के बराबर होता है। ठीक है, ये आपका मैंने सेंट्रल फोर्स में बताया था, इसको मैं प्रूव भी करके दिखाऊंगा किस तरीके से, हालांकि। ठीक है, तो अब अगर मैं अभी मैं डेफिनेशन बता रहा हूं तो अभी सिर्फ इसे याद कर लें और समझ लें। लेकिन जो आपका नॉन सेंट्रल फोर्सेस होती हैं, जो आपकी कैसी फोर्सेस होती हैं, नॉन सेंट्रल फोर्स होती है, वो इस तरीके के किसी भी ग्रेडियंट पर डिपेंड नहीं करती हैं। ठीक है, यानी they are not the gradient of some scalar function. ठीक है, ये ग्रेडियंट नहीं है किसी भी स्केलर फंक्शन का। ठीक है, आपकी वो क्या है, वो आपकी जो ग्रेडियंट जो होती है किसी भी स्केलर फंक्शन की, वो क्या होती है, वो आपकी सेंट्रल फोर्सेस होती हैं। कैसी फोर्सेस होती है, सेंट्रल फोर्सेस होती है। ठीक है, अब इनकी बची हुई दो फैमिलीज के बारे में बात करूंगा, सिंपल सिर्फ डेफिनेशन पर ही जाएंगे क्योंकि वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है नहीं, तो आपका मैं बताना इंपॉर्टेंट समझता नहीं हूँ, लेकिन फिर भी अगर मैंने उनके बारे में जिक्र कर दिया है तो मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, सिर्फ डेफिनेशन लिखवाऊंगा और उस डेफिनेशन को आपकी मर्जी, आप याद करना चाहें कर लो, नहीं करना चाहें मत करो। जो देखो बच्चों, जो इंपॉर्टेंट नहीं होती है वो मैं आपको क्लियर बोल देता हूँ कि इंपॉर्टेंट नहीं है, और जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको करवा ही सारी चीजें इंपॉर्टेंट रहा हूँ। ठीक है, तो अगर मैं नहीं भी बोल रहा हूँ तो समझ जाओ जो मैं करवा रहा हूँ वो इंपॉर्टेंट ही है। अभी इस चैप्टर के अंदर मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें करवाऊंगा क्योंकि अभी आपकी 4 यूनिट्स भी बच रही है, वो भी हमें टाइम पे कवर करनी है। फिर हमको आपका पेपर 2 वाले पेपर 2 भी लेके चलना है, उससे भी तो आपको कंप्लीट करवाना है। ठीक है, तो थोड़ा इस वाले चैप्टर में मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें करवाऊंगा जिससे आपका भी टाइम बचे, आपकी मेहनत भी बचे, जो आप ज्यादा एनर्जी अपना एग्जाम ओरिएंटेड टॉपिक्स पर लगा पाए। ठीक है, अच्छा अगर कुछ बच्चों को इससे दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट में बता देना कि आप पूरा ही चाहिए क्या, लेकिन बस देखो उससे थोड़ा सा नुकसान ये हो जाएगा कि आपका सिलेबस थोड़ा लेट हो जाएगा, है ना। हालांकि मैं तो पूरा ट्राई करूंगा कि सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाए। ठीक है, चलो वो वक्त बताएगा जैसे भी होगा। ठीक है, तो अभी हम जो बात कर रहे थे किसी कर रहे थे, नॉन सेंट्रल फोर्सेस की। I hope आपको इसकी डेफिनेशन वगैरह अच्छे से समझ में आई होगी। अब सिंपल सिंपल मैं डेफिनेशन आपकी किसकी, स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन फोर्स और वीक इंटरेक्शन फोर्स की डेफिनेशन लिखवा देता हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो इतने। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं किसकी, अगली फैमिलियर एग्जांपल की बात करेंगे हम, जो नॉन कंजर्वेटिव से फैमिलियर है उन एग्जांपल्स की बात करेंगे। अभी मैंने आपको बताया ही था क्या क्या, वीक फोर्सेस या फिर स्ट्रॉन्ग फोर्सेस, मतलब वीक फोर्सेस और आपका स्ट्रॉन्ग फोर्सेस। देखो इसके इंपॉर्टेंट वैसे कुछ है नहीं, लेकिन फिर भी जो बच्चे जानना चाहते हैं एक्स्ट्रा उनके लिए है ये सिर्फ। ठीक है, इन डेफिनेशंस को आप नॉर्मली याद कर लेना, हालांकि ये 1 मार्क्स में भी नहीं आनी है, लेकिन फिर भी ठीक है, क्या पता आ जाए, क्योंकि प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हम, ठीक है, ऐसा जरूरी नहीं है कि ना ही आए। तो अगर किसी भी चीज के 1% भी चांसेस होंगे एग्जाम ओरिएंटेशन से तो मैं आपको करवाऊंगा, ठीक है। तो इसके आपके चांसेस हैं, क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ पे भाई चाहे डेफिनेशन ही हो, आ सकती है, ऐसा चांसेस है कि भाई आ तो सकती है ना, हम एकदम से प्रेडिक्ट तो नहीं कर सकते कि हाँ ये चीज नहीं आएगी, ये चीज एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो क्या देगा क्या नहीं देगा, ठीक है। खैर वो सब छोड़ो, डेफिनेशन पर आओ। देखो वीक फोर्सेस आपकी क्या होती है, नॉर्मल अगर मैं बताऊं, जब देखो आपका जब न्यूट्रॉन होता है ना, जब न्यूट्रॉन क्या करे अपने अंदर से, क्योंकि न्यूट्रॉन एक न्यूट्रल चार्ज होता है, ठीक है, तो जब न्यूट्रॉन उसके अंदर, जब न्यूट्रॉन क्या करे कि एक इलेक्ट्रॉन को क्या कर दे, एक इलेक्ट्रॉन को लूज करवा दे अगर हम न्यूट्रॉन के अंदर से, ठीक है, कोई एक भाई एक ऐसी कंडीशन बन जाए जहां पर न्यूट्रॉन, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर दे, तो उसके पास वो क्या बन जाता है, वो प्रोटॉन की फॉर्म में आ जाता है, ठीक है। इसी प्रोसेस को, हालांकि ये प्रोसेस बड़ा है, आपने 11th class में भी पढ़ा होगा, जस्ट ये मैंने भी आपको नॉर्मल समझाने के लिए बोला, ठीक है, एग्जैक्ट तो मैंने भी नहीं बताया आपको, ये मैंने आपको नॉर्मल समझाने के लिए बताया जिससे आपके लिए थोड़ा इजी हो जाए डेफिनेशन, ठीक है। हालांकि इसके ऊपर पूरा चैप्टर है आपका 11th class में, अगर आपको याद होगा तो 12th class में भी है, ठीक है, क्योंकि ये आपका चैप्टर जो है वो इसके ऊपर बेस नहीं है, इस वजह से मैं आपको सिर्फ नॉर्मल बता रहा हूँ, ठीक है। तो वीक फोर्सेस की अगर हम बात करेंगे, वीक फोर्सेस आपकी कहां पर अपना रोल प्ले करती हैं, कहां पर हमें दिखती हैं आपकी वीक फोर्सेस, ये हमें दिखती है बीटा डीके के टाइम। कब दिखती है? बीटा डीके या फिर डीके प्रोसेस के टाइम, ठीक है। कहां पे? जहां पे where the decay product are electron, proton या फिर न्यूट्रॉन, या फिर और भी कोई अलग अलग टाइप के हो सकते हैं, ठीक है। तो जहां आपने कहां पर आती है, जहां पर आपका जो प्रोडक्ट आ रहा है, जो आपका डीके प्रोडक्ट आ रहा है, वो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो आपका अगर डीके प्रोडक्ट इलेक्ट्रॉन है तब भी आप क्या बोलेंगे कि वहां पर वीक फोर्सेस लगेंगे, ठीक है। अब स्ट्रॉन्ग फोर्सेस की अगर बात करें तो स्ट्रॉन्ग फोर्सेस क्या है, सिंपल, जो आपकी प्रोटॉन प्रोटॉन को आपस में बाउंड करके रखे, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन को आपस में बाउंड करके रखे, प्रोटॉन न्यूट्रॉन को आपस में बाउंड करके रखे, इन्हीं फोर्सेस को क्या बोलते हैं। देखो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन को बाउंड करने वाली फोर्स नहीं है ये, प्रोटॉन प्रोटॉन को, ठीक है, एटम के अंदर की बात कर रहे हैं हम, प्रोटॉन प्रोटॉन को, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन को, और किसको, किसको, प्रोटॉन न्यूट्रॉन को, ठीक है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन को। सिर्फ ये आपके एटम के किसकी बात हो रही है, एटम के सेंटर की बात हो रही है, किसकी, न्यूक्लियस की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, न्यूक्लियस की बात हो रही है। और न्यूक्लियस के आपके न्यूक्लियस के अंदर क्या रहते हैं, न्यूट्रॉन्स रहते हैं। न्यूट्रॉन्स यानी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, सॉरी क्या होता है आपका न्यूक्लियस के अंदर आपके न्यूक्लियोइड्स रहते हैं, ठीक है। उन्हें क्या बोलते हैं भाई, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन प्रेजेंट होते हैं ना, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन प्रेजेंट होते हैं आपके न्यूक्लियस के अंदर, ठीक है। और प्रोटॉन, ठीक है, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन प्रेजेंट है, मान लो ये आपका प्रोटॉन है, ये न्यूट्रॉन है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, इस तरीके से है। तो देखो ये भी आपस में बाउंड होंगे, प्रोटॉन प्रोटॉन भी आपस में बाउंड होंगे और न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन भी आपस में बाउंड होंगे। तभी तो न्यूक्लियस के अंदर सारा मास कंजर्व रहता है, तभी तो न्यूक्लियस में इतना मास रहता है। तो इसी फोर्स और न्यूक्लियस को तोड़ना भी सबसे मुश्किल काम है। क्यों? क्योंकि वो वहां पर आपका क्या आ रहा है, वहां पर आपका स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स आ रहा है। किस किस के बीच में? प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में। इसी को हम क्या बोलते हैं? पीपी इंटरेक्शन भी बोलते हैं, ठीक है। प्रोटॉन न्यूट्रॉन के बीच में, इसी को हम क्या बोलते हैं? पीएन इंटरेक्शन भी बोलते हैं। और आपका किस किस के में? न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के बीच में, इसको आप न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन इंटरेक्शन भी बोलते हो, ठीक है। नॉर्मल डेफिनेशन आपको समझ में आ गई होगी, इनको अच्छे से देख लेना, एक बार नजर भी मारोगे याद हो जाएंगी, ठीक है। अब हम चलेंगे आगे, इस पे आपका सेंट्रल फोर्सेस के बारे में बात करेंगे। कुछ प्रॉपर्टीज, सेंट्रल फोर्स हमने बात कर ली थी, अब हम कंजर्वेटिव फोर्स, सेंट्रल फोर्सेस के अंदर घुसेंगे अब हम धीरे धीरे, ठीक है। और सबसे पहले हमें सेंट्रल फोर्सेस के अंदर जाते क्या मिल जाएंगी? Conservative forces. कैसी फोर्सेस मिल जाएंगी? Conservative forces. तो सबसे पहले हमारा जो डिस्कशन होगा वो किसके ऊपर होगा? What are conservative forces and what are their properties, ठीक है। तो हम प्रॉपर्टीज और कंजर्वेटिव फोर्सेस की बात करेंगे, ठीक है। फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं आपको बताता हूं। तो बच्चों कंजर्वेटिव फोर्सेस के बारे में बात करते हैं कि कंजर्वेटिव फोर्सेस आपकी क्या होती है, किस तरीके से हम पहचान सकते हैं कि हमारी कंजर्वेटिव फोर्सेस है। तो देखो, तो सबसे पहले जो दो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर मैं उनके बारे में बात करूं तो वो दो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके ये हैं। अगर किसी भी फोर्स का मैं कर्ल निकाल रहा हूं और वो फोर्स का जो कर्ल मैं निकाल रहा हूं वो जीरो के बराबर आ जाए, किसके बराबर आ जाए? जीरो के बराबर। क्या? कर्ल। तो वो क्या फोर्स होगी आपकी? वो आपकी फोर्स कहलाएगी कंजर्वेटिव फोर्स। याद रखना, ठीक है, आपको याद रखना है। अगर आपके पास अभी देखो ये थ्योरिकल, ये मैं आपको थ्योरी की चीजें करवा रहा हूं, आगे जब मैं चीजें करवाऊंगा तो आपको पता लग जाएगा जब आपको फोर्स गिवन होगी और आप कर्ल निकाल रहे हैं, और अगर वो जो कर्व आप जो आप कर्ल निकाल रहे हैं वो जीरो के बराबर आ गया, तो समझ जाना वो जो आपकी फोर्स है वो किस तरीके की फोर्स होगी, वो आपकी कंजर्वेटिव फोर्स होगी। कैसी फोर्स होगी? कंजर्वेटिव फोर्स होगी, ठीक है। एक तो ये तरीका। दूसरा, अगर जो आपकी फोर्स है, जो आपको वो फोर्स गिवन है, अगर वो फोर्स किसी स्केलर पोटेंशियल के ग्रेडियंट के इक्वल है, वो भी कैसी, माइनस में, तो आपका तभी वो फोर्स क्या कहलाएगी, तभी वो फोर्स आपकी कहलाएगी कंजर्वेटिव फोर्स। तभी वो फोर्स आपकी क्या कहलाएगी, कंजर्वेटिव फोर्स। अच्छा, ये तो बात होगी किसकी, ये तो बात होगी, चलो हमें अगर फोर्स के बेसिस पर मैं बता रहा हूं, ठीक है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है और वो आपके डेरिवेशंस में भी काफी काम आएगा, जैसे ये वाली डेरिवेशन में भी आपको प्रूफ करके दिखाऊंगा तो वहां भी काम आएगा, ठीक है। वो आपका जो प्रॉपर्टी बोल सकते हैं ये है कि जो आपकी फोर्स होती है वो सिर्फ डिपेंड करती है इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे, ना कि एक्चुअल पाथ पे कि क्या पाथ लिया है ए पॉइंट से बी पॉइंट पर जाने के लिए, उस पर डिपेंड नहीं करती है। डिपेंड किस पे करती है? डिपेंड करती है सिर्फ और सिर्फ इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन पर। ठीक है, फटाफट आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर मैं आपको बताता हूं मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूं। ठीक है, चलो थर्ड पॉइंट होगा वो आपका। ठीक है, थर्ड पॉइंट होगा आपका बच्चों, क्या है आपका थर्ड पॉइंट? देखो, अगर आपका मान लो if particle A displaces from point A to B, मान लो अगर आपका जो पार्टिकल है कोई ए पार्टिकल मैंने मान लिया, वो ए पोजीशन पे बी पोजीशन पे, ए पोजीशन से बी पोजीशन पे मूव कर गया, और वो मूव किसी भी तरीके से कर सकता है, मूव किसी भी तरीके से कर सकता है, इस तरीके से भी कर सकता है, इस तरीके से भी कर सकता है, इस तरीके से भी कर सकता है, किसी भी तरीके से कर सकता है। टेरिटरी उसकी कुछ भी हो, हमें उससे मैटर नहीं करता। पॉइंट है कि बस वो ए पॉइंट से बी पॉइंट तक गया, तो जो वर्क डन होगा, वो आपका किसके बराबर होगा? वो आपका एफ और dr। मान लो क्या होगा अगर उसने dr displacement की, अगर उसने dr displacement cover किया, और किस किस पॉइंट के बीच में, ए से बी पॉइंट के बीच में। और अभी मैंने आपको बताया है क्या, क्या बताया मैंने आपको, जो आपका फोर्स होता है वो माइनस का डाइवर्जेंट ऑफ v के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? माइनस का डाइवर्जेंट ऑफ v के बराबर होता है, है ना। तो जब आप ये पुट करेंगे इधर, जब आप ये इधर पुट करेंगे, ठीक है, तो आपकी इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, क्या आ जाएगी, W बराबर माइनस का A to be और क्या डाइवर्जेंट v dr। ठीक है, अब आपका डेल v क्या होगा, पहले तो आपको डेल पता होना चाहिए, आपका डेल क्या होता है भाई, ग्रेडियंट जो होता है आपका, ग्रेडियंट किसके बराबर होता है, ग्रेडियंट हमारा i cap x j cap y k cap, ठीक है, यही तो होता है आपका डाइवर्जेंट। ठीक है, सॉरी, यही आपका क्या होता है, यही आपका ग्रेडियंट होता है। ठीक है, यही आपका ग्रेडियंट होता है। और v, मैंने v तो स्केलर पोटेंशियल है, तो v तो v ही रहना। ठीक है, तो जब मैं यहां पर पुट करूंगा डेल की वैल्यू, तो मेरी इक्वेशन किस तरीके से हो जाएगी, इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर मैं बताता हूं आगे किस तरीके से हो जाएगी बच्चों।
ठीक है, चलो तो देखो किस तरीके से होगी, किस तरीके से हो जाएगी। A to B, A to B क्या हो जाएगा, curly v by curly x j cap, curly v by curly y plus k cap, curly v by curly z। ठीक है, अब मान लो मैंने जो a से b displacement करी है वो x y z तीनों के अलोंग करी है, यानी मेरे पे जो r vector होगा वो कैसा होगा, x I cap, y j cap, z k cap। तो मेरा dr क्या आ जाएगा, dx I cap, dy j cap और dz k cap, ये आ जाएगा। तो dr की जगह पर मैं क्या लिख सकता हूं, dx, dy and dz। और जब मैं अंदर मल्टीप्लीकेशन करवाऊंगा अब इसकी, ठीक है, जब मैं इनका क्या करवाऊंगा, डॉट प्रोडक्ट करवाऊंगा, तो क्या हो जाएगा, a to b क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा करली v by x और क्या dx plus curly v by curly y और dy और क्या curly v by curly z और डेल z, यही होगा। अब बच्चों याद करो कि पार्शियल डिफरेंशिएशन ऑफ, अगर मैं पार्शियल डिफरेंशिएशन कराऊं v का, अगर मैं पार्शियल डिफरेंशिएशन कराऊं किसका, v का, तो वो किस तरीके से होगा पार्शियल डिफरेंशिएशन, जो आपका पार्शियल डिफरेंशिएशन ऑफ v होगा वो बराबर किसको होगा, dv बराबर curl v by curl x del x, curl v by curl y dy, curly v by curly z dz, इसी के तो बराबर होगा। तो जब आप इसकी जगह पर यहां पर ये पुट करेंगे, ठीक है, फटाफट पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर मैं आगे बताता हूं। स्क्रीनशॉट लो, ले लिया। देखो क्या होगा, मैं यहीं पे बता देता हूं, यहीं पे कर देता हूं, ठीक है। तो इसकी जगह पर आप dv लिख सकते हो, या आपने क्या लिख दिया, dv। और dv जब आप लिख रहे हो तो इंटीग्रेशन से बाहर होके क्या आएगा, बचेगा खाली, क्या बचेगा, सिर्फ v बचेगा। और v और लिमिट क्या क्या बचेंगी, a to b, minus भी लगाओ, तो क्या आंसर आएगा, v a minus v b, क्या आएगा, v a minus v b। तो आप ध्यान से देखो ये किस पे डिपेंड कर रहा है, ये सिर्फ आपका इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन पे तो डिपेंड कर रहा है, है ना, सिर्फ इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड कर रहा है। हेंस हमें इससे रिजल्ट क्या मिलेगा, hence Hence if the work done by the force is depends only upon the initial and final position of particle, then the force is said to be conservative. और इससे हमको ये हमारा थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट मिल गया है। क्या आपको दिख रहा है ना अच्छे से? ठीक है, ठीक है। इससे हमको क्या रिजल्ट मिला कि अगर आपका जो फोर्स जो वर्क डन करवा रहा है वो सिर्फ और सिर्फ डिपेंड किस पे करता है, आपका इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे, ठीक है, यानी इंडिपेंडेंट है किससे, एक्चुअल पाथ से। अगर एक्चुअल पाथ से इंडिपेंडेंट है और डिपेंड कर रहा है सिर्फ इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन पर, तो जो आपका फोर्स होगा उसे हम बोल सकते हैं कि वो जो फोर्स है वो एक कंजर्वेटिव फोर्स है। कैसा फोर्स है? कंजर्वेटिव फोर्स है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। तो आज आपका कंजर्वेटिव फोर्स हो गया है, ठीक है। अब आपका क्या बचा है? अब पहले मैं कल आपको सबसे पहले क्या करवाऊंगा, जो मैं आपको बता रहा था ना, क्या F equals to minus del V, ये मैं आपको प्रूव करके दिखाऊंगा कल, ठीक है। और फिर एंगुलर मोमेंटम का कंजर्वेशन पढ़ेंगे हम सेंट्रल फोर्स के अंदर, ठीक है। और कैप्सुलर स्लो भी पढ़ेंगे, ठीक है। अभी आने वाली क्लास में आपकी इंपोर्टेंट सब्जेक्ट्स, इंपोर्टेंट टॉपिक्स आएंगे, तो इन्हें हम फटाफट से कवर करेंगे और आपकी यूनिट 4 को भी जल्दी से कंप्लीट करेंगे। कैसे? अच्छी एक्सप्लेनेशन के साथ। और I hope आपको अब तक जो भी पढ़ाया है वो आपको समझ में आ रहा होगा। बच्चों अगर ऐसा कुछ भी है कि आपको नहीं समझ में आ रहा, आप कमेंट कर कर मुझे बता देना, ठीक है। और क्या बोलते हैं, और तो कुछ बचा नहीं है, अगर आपकी साइड से कुछ बचा होगा तो कमेंट में बता देना, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you very much.